prithviraj chauhan और क्रूर मुस्लिम शासक मोहम्मद गौरी के युद्ध का गवाह आज भी मौजूद है। दरअसल हम बात कर रहे हैं तरावड़ी के ऐतिहासिक किले की। इस किले में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज के बीच हुए तराइन युद्ध के निशान आज भी दिखते हैं। करनाल की तरावड़ी को पहले तराइन के नाम से जाना जाता था। कहते हैं कि prithviraj chauhan ने सैनिकों के विश्राम के लिए इस किले का निर्माण करवाया था। इस किले में प्रवेश करने के दो रास्ते थे, क्योंकि prithviraj chauhan के पास काफी बड़ी सेना थी। सेना इतनी बड़ी थी कि उसे आसानी से पराजित नहीं किया जा सकता था, क्योंकि सेना का नेतृत्व खुद prithviraj chauhan करते थे। हाय दोस्तों, मैं हूं शिवराम सिंह और आप देख रहे हैं History Tv India. तो चलिए शुरू करते हैं। कहते हैं कि तरावड़ी के किले में पृथ्वीराज ने लगभग सत्रह युद्ध लड़े, जिनमें सोलह बार उनकी जीत हुई। आखिर में मोहम्मद गौरी ने उन्हें धोखे से हरा दिया और इस किले पर राज किया। लेकिन आज ये किला बदहाली के आंसू बहा रहा है। यहाँ की दीवारें जर्जर हो चुकी हैं, जिन्हें देखने वाला कोई नहीं। prithviraj chauhan न सिर्फ एक कुशल योद्धा थे, बल्कि उनके सीने में कोमल सा दिल भी था, जिनकी संयोगिता के साथ प्रेम कहानी इतिहास के पन्नों में आज भी दर्ज है। इस प्रेम कहानी की शुरुआत होती है संयोगिता के स्वयंवर से। राजा जयचंद और prithviraj chauhan के बीच गहरी दुश्मनी थी, जिसकी वजह से विवाह हो पाना मुश्किल था। राजा ने अपनी पुत्री संयोगिता के लिए स्वयंवर का आयोजन किया, लेकिन उन्होंने इसमें शामिल होने के लिए prithviraj chauhan को निमंत्रण नहीं भेजा और उनके अपमान के लिए अपने दरबान की जगह पृथ्वीराज की प्रतिमा लगा दी। इस बात की भनक prithviraj chauhan को लग गई और उन्होंने वहां पहुंचकर संयोगिता की सहमति से हरण कर लिया और बाद में विवाह किया। इस प्रेम कहानी का गवाह बना एक मंदिर। अलीगढ़ से बारह किलोमीटर दूर एक कस्बा हरदुआगंज है, जिसके पास देवता मंदिर स्थित है। दिल्ली जाते समय इसी मंदिर में पृथ्वीराज रानी संयोगिता के साथ रुके थे। पीछा करते हुए जयचंद की सेना यहाँ पहुंच गई, जिनसे पृथ्वीराज के दो सामंतों ने लोहा लेते हुए वीरगति पाई। कहते हैं कि इनकी याद में prithviraj chauhan ने मंदिर बनवाया। कुछ दूरी पर पृथ्वीराज ने काली की पूजा की और बाद में यहाँ मां काली का मंदिर बनवाया। वहीं समय के साथ इन मंदिरों के प्रति लोगों की आस्था भी बढ़ती चली गई। मंदिर पर हर साल माघ और आषाढ़ के महीने में हर रविवार को मेला लगता है। इस दौरान बच्चों का मुंडन कराने के लिए भी लोग यहाँ पहुँचते हैं। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों।